सिर्फ पाँच साल काम और जिंदगी भर आराम, ये शब्द हमने कई बार सुना है और हमें लगता है कि काश कोई ऐसा रास्ता मिल जाए जहां पाँच दस साल काम करने के बाद लाइफ टाइम कोई काम करने की जरूरत ही ना पड़े और घर बैठे बैठे पैसे आते रहें। वेल अगर मैं आपको बोलूँ कि एक रास्ता है जहां आप पाँच साल में तो नहीं, अगर आप अच्छे से दस बारह साल तक इन्वेस्ट करते हैं, काम करते हैं, तो उसके बाद आप monthly चालीस हजार रुपये बैठे बैठे कमा सकते हैं और उसके लिए आपको कोई एक्स्ट्रा एफर्ट भी नहीं देना पड़ेगा। वेल सुनने में तो ये लग रहा होगा कि ये कोई स्कैम है, बट don't worry, ये कोई स्कैम नहीं है, बल्कि आजकल ये मेथड बहुत ही पॉपुलर हो रहा है और इस मेथड का नाम है S W P. I know आप सबने sip के बारे में तो सुना ही है, बट बहुत कम लोग swp के बारे में जानते हैं। swp की फुल फॉर्म है systematic withdrawal plan. ये एक ऐसा मेथड है जिसमें आपको हर महीने बैठे बैठे बीस हजार, तीस हजार, इवन चालीस हजार तक income मिलती रहती है। अब वो कैसे होगा उसको मैं आगे वीडियो में बताने वाला हूँ, इसलिए ये वीडियो बिना स्किप किए एंड तक जरूर देखना। अब जब भी हम sip की बात करते हैं तो हमें पता है कि compounding का बेनिफिट लेने के लिए हमें सालों तक वेट करना पड़ता है। जैसे मान लो आपकी सैलरी पंद्रह हजार है और आप फिफ्टी थर्टी ट्वेंटी रूल के अकॉर्डिंग आप अपनी सैलरी का ट्वेंटी परसेंट इन्वेस्ट करोगे sip के जरिए। अब पंद्रह हजार का बीस परसेंट होता है तीन हजार रुपए। तो इस sip कैलकुलेटर में देखो, आप अगर तीन हजार रुपए की sip करते हो एक ऐसे फंड में जहां आपको पंद्रह परसेंट का रिटर्न मिल रहा है, तो पंद्रह परसेंट का रिटर्न मिलने के बावजूद भी आपका जो एक करोड़ चौदह लाख का अमाउंट है वो छब्बीस साल में बनेगा, यानी करोड़पति बनने में छब्बीस साल लग जाएंगे। और बुढ़ापे में आप retire होके क्या करोगे? साठ की एज में एक करोड़ की वैल्यू इन्फ्लेशन को एडजस्ट करने के बाद क्या रहेगी? तो ये मेथड अच्छा है, बट इसमें काफी टाइम लग जाता है। इसलिए इसका एक और तरीका है जहां आप early रिटायरमेंट ले सकते हो और साठ की एज में नहीं, कुछ ही सालों में हर महीने एक अच्छी income जनरेट कर सकते हो। इसलिए आज हम बात करेंगे sip के अपोजिट swp की, यानी systematic withdrawal plan. अब यार sip के बारे में तो मैंने सुना है, बट ये swp कौन सी बला है? दिल्ली में रहने वाले दो लड़के आकाश और रोहित के मन में भी यही सवाल आया। दिल्ली के करोल बाग में रहने वाले रोहित और आकाश दोनों ही बचपन के साथी थे, same school, same college, same course, और जब जॉब मिली तो वो भी सेम फील्ड में। बाईस की उम्र में जब आकाश और रोहित की जॉब लगी और जब उन्हें एक सही पैकेज मिला, तब जाकर दोनों के रास्ते अलग हो गए। रोज शाम को स्कूटी पर गेड़िया मारकर मोमोज खाने वाले लड़के अब रेस्पॉन्सिबल बन चुके थे। अब रोहित ऐसे लोगों में से था जिसे आज में जीना पसंद था। उसको पार्टीज करना, घूमना फिरना, बाहर जाकर खाना पीना और महंगे महंगे गैजेट्स जैसे फोन और वॉचेस का बहुत शौक था। उसके लिए लाइफ का मतलब था फ्यूचर की चिंता छोड़कर प्रेजेंट में जीना। अब आखिरकार वो यंग था, अच्छा खासा कमा रहा था, तो उसे लगा कि अभी सेविंग्स और investment के बारे में सोचने के लिए पूरा फ्यूचर पड़ा है, फिर क्यों खामखा चिंता करना। वहीं दूसरी तरफ आकाश, जो अपने पेरेंट्स को देखकर उनकी बातें सुनकर बड़ा हुआ था, वो जानता था कि लाइफ में एक बार पैसा आ जाने के बाद financial प्लानिंग कितनी जरूरी है। इसलिए जैसे ही उसकी जॉब लगी उसने पहले ही महीने से कुछ पैसा इन्वेस्ट करना शुरू कर दिया। अब आकाश की सैलरी थी बीस हजार रुपए और आकाश को swp के बारे में पता चल चुका था कि swp के जरिए कुछ ही सालों में एक फिक्स्ड income जनरेट कर सकते हैं और चाहो तो रिटायरमेंट भी ले सकते हो। तो उसके लिए उसने the forty percent rule का इस्तेमाल किया, जिसमें वो अपनी सैलरी का चालीस परसेंट जो कि होता है आठ हजार रुपए, उसे वो इन्वेस्ट करना शुरू कर दिया। अब तीन साल बीत गए, दोनों की एज पच्चीस साल हो चुकी थी। रोहित आकाश से मिलता है और उसका हाल चाल पूछता है, जहां रोहित बताता है कि कैसे उसके ऊपर लोन्स का भार बढ़ता चला जा रहा है। वहीं आकाश बोलता है कि देख, मैं तो कुछ ही सालों में retire होकर कुछ ऐसा काम करूंगा जो मैं चाहता हूं। तो आकाश बोलता है भाई retire कैसे होगा, retire तो साठ की एज में होते हैं ना, और खर्चे कैसे निकलेंगे। तभी आकाश रोहित को swp के बारे में बताता है और बोलता है कि देख, मैं बाईस की एज से ही इन्वेस्ट करना शुरू कर दिया था और मैं पैंतीस की एज में retire भी हो जाऊंगा। ये सुनकर रोहित चौंक जाता है। तभी रोहित उससे पूछता है कि भाई मैंने तो सुना था कि अगर हम हर महीने कुछ पैसा इन्वेस्ट करते हैं तब भी retire होने के लिए हमें सालों लग जाएंगे। तब आकाश बोलता है तुझे swp के magic के बारे में नहीं पता। आकाश रोहित को बोलता है कि देख, मैं the forty percent rule का यूज कर रहा हूँ, जहां मैं अपनी सैलरी का चालीस परसेंट सेव करके इन्वेस्ट कर रहा हूँ और हर साल अपने investment अमाउंट को दस परसेंट से बढ़ाता भी जा रहा हूँ और ऐसे करते करते मुझे तीन साल हो चुके हैं। आकाश रोहित को बोलता है कि अब इस step up S I P calculator में देख, मैं हर महीने आठ हजार रुपए पिछले तीन साल से इन्वेस्ट कर रहा हूँ और दस परसेंट का मैंने एनुअल स्टेप अप कर रखा है और मुझे हर साल तेरह परसेंट का अगर रिटर्न मिल रहा है तो मेरे पैसों की टोटल वैल्यू तीन लाख सत्यासी हजार हो चुकी है। अब इसे देखकर रोहित हंसता है और बोलता है कि ये तीन लाख सत्यासी हजार, बस इसमें तो मेरी एक अच्छी कार भी नहीं आएगी, भाई तू कहाँ retire होने की बातें कर रहा है। तब आकाश रोहित को बोलता है रुक जरा और आगे देख, अगर मैं यही मेथड फॉलो कर रहा हूँ और हर महीने आठ हजार रुपए इन्वेस्ट कर रहा हूँ और वहां मैं दस परसेंट का एनुअल स्टेप अप भी कर रहा हूँ और मुझे वही तेरह परसेंट का रिटर्न मिल रहा है, तो तेरह साल बाद मेरी वेल्थ लगभग बावन लाख रुपए हो जाएगी। ये देखकर रोहित थोड़ा इंप्रेस होता है कि भाई बावन लाख रुपए तो बड़ी अच्छी रकम है, मतलब अभी हम पच्चीस की एज में हैं और अगले दस साल बाद तेरे पास बावन लाख रुपए होंगे। वहीं आगे रोहित बोलता है कि भाई बावन लाख में तो retire कैसे होगा, अगर तू ये बावन लाख रुपए निकाल के खर्चा करने लग जाएगा तो ये सारे पैसे तो खत्म हो ही जाएंगे। और आकाश बोलता है कि भाई यही काम आएगा swp method, जहां मैं इन बावन लाख रुपए को लेकर retire हो जाऊंगा और अपनी sip को रोक दूंगा और कोई भी पैसा आगे इन्वेस्ट नहीं करूंगा और swp के मेथड से मुझे एक फिक्स्ड income मिलती रहेगी। रोहित बोलता है वो कैसे? तब आकाश रोहित को बोलता है कि इस swp कैलकुलेटर में देख, मुझे जो बावन लाख रुपए पैंतीस की एज में मिले थे उन बावन लाख रुपए में से मैं दो लाख रुपए तो अपने पास रखूंगा और बचे हुए पचास लाख रुपए को पूरा इन्वेस्ट कर देता हूँ, जहां मुझे अगेन तेरह परसेंट का रिटर्न मिल रहा है। और अगर तू इस कैलकुलेटर में देखेगा तो मैं हर महीने दस हजार रुपए विड्रॉ करता जा रहा हूँ, तो अगर मैं ऐसा करता रहूंगा तो तीस साल की एज तक वो पैसा खत्म नहीं होगा, बल्कि उल्टा मेरे पास टोटल पंद्रह करोड़ तिरासी लाख पैंतालीस हजार चार सौ उनसठ रुपए बचेंगे। ये देखकर रोहित हैरान रह जाता है, बट वो बोलता है कि भाई दस हजार रुपए महीने में खर्चे कैसे चलेंगे? तो आकाश बोलता है बात तो सही है तेरी।
चल मैं अगर महीने का बीस हजार विड्रॉ करता हूँ, चल छोड़ चालीस हजार रुपये विड्रॉ करता हूँ तो देख क्या होता है। अब इस कैलकुलेटर में देख, अगर मैंने वही पचास लाख रुपए इन्वेस्ट करे तेरह परसेंट के रेट ऑफ रिटर्न पर और मैं हर महीने चालीस हजार रुपये विड्रॉ कर रहा हूँ जिसमें मेरे खर्चे मैनेज हो सके, तो भी तीस साल बाद चार करोड़ छियासठ लाख रुपए बच जाएंगे और ये पैसा लाइफ टाइम चलता ही रहेगा। अब ये देखकर रोहित दंग रह जाता है और बोलता है कि भाई ये swp तो बहुत ही सही चीज है, बट मेरे कुछ सवाल हैं। एंड दोस्तों I know आप सबके भी यही सवाल होंगे। नंबर वन, आखिर ये swp method काम कैसे करता है? नंबर टू, अगर हम हर महीने चालीस हजार रुपए निकाल रहे हैं तब भी वो पैसा खत्म क्यों नहीं हो रहा है? नंबर थ्री, अगर मैं चालीस हजार रुपए से ज्यादा अमाउंट निकालता हूँ क्या तब भी ये पैसा खत्म नहीं होगा? एंड नंबर फोर, अगर मुझे swp करना है तो मुझे क्या करना होगा? तो रोहित बोलता है रुक, सारे सवालों का मैं जवाब देता हूँ, पर उसके लिए सबसे पहले तुझे ये समझना होगा कि ये swp काम कैसे करती है और तू या कोई भी व्यक्ति इसका कैसे यूज कर सकता है। तो चलिए चलते हैं इस वीडियो के इंपॉर्टेंट पार्ट पर, how does S W P works. अब हमारा stock मार्केट जो है ना वो कभी भी एक जैसे रिटर्न ऑफर नहीं करता है। हाँ, लॉन्ग टर्म में आप ऑन एन एवरेज बारह से तेरह परसेंट का रिटर्न देखने को आपको मिल सकता है, पर कभी कभी funds के केसेस में ऐसा भी होता है कि किसी महीने नेगेटिव रिटर्न मिले या किसी महीने एकदम स्टेबल रिटर्न मिला और कभी कभी एकदम बम्पर रिटर्न मिल जाते हैं। तो ऐसे में मार्केट डेटा के जरिए देखते हैं कि आखिर swp काम कैसे करती है। तो आपको याद होगा कि आकाश के पास पचास लाख का कॉर्पस रेडी था, जिसमें उसके पास टोटल दस हजार यूनिट्स थे और उसके एक यूनिट की nav पाँच सौ रुपए थी। nav यानी नेट एसेट वैल्यू, जो किसी भी फंड की stock प्राइस की तरह होती है, जिसके ऊपर जाने पर आपको फायदा होता है और नीचे जाने पर नुकसान। तो आप यहाँ पर सिंपल कैलकुलेशन से देख सकते हो, अप्रैल के महीने में उसके एक यूनिट की वैल्यू थी पाँच सौ रुपए, जो बढ़कर मई के महीने में हो गई है पाँच सौ पाँच। और अब क्योंकि आकाश को चालीस हजार रुपए विड्रॉ करना था तो उसने चालीस हजार रुपए डिवाइडेड बाय पाँच सौ पाँच रुपए यानी अराउंड सेवेंटी नाइन यूनिट्स उसने बेच डाले और उसके पास अब बचे नौ हजार नौ सौ बीस यूनिट। अब स्टिल आप देख सकते हो कि investment का जो ओवरऑल अमाउंट है वो पचास लाख रुपए से बढ़कर पचास लाख दस हजार रुपए हो चुका है। और ऐसा क्यों हुआ? क्योंकि पहले nav पाँच सौ रुपए थी और अब मई के महीने में nav पाँच सौ पाँच रुपए हो गई है। ठीक इसी तरह जून में भी nav बढ़ी और आकाश को चालीस हजार रुपए विड्रॉल करने के लिए अठहत्तर यूनिट्स निकालने पड़े और इसके बाद बचे नौ हजार आठ सौ बयालीस यूनिट। और आप देख सकते हो कि विड्रॉल के बाद भी टोटल अमाउंट इंक्रीज हो रहा है, पचास लाख दस हजार से बढ़कर पचास लाख उन्नीस हजार रुपये हो गया है। फिर जुलाई में भी सेम हिसाब रहा, चालीस हजार रुपये विड्रॉ करने के बावजूद investment होगी पचास लाख अट्ठाईस हजार रुपए की। अब अगस्त में आया डिप और इस डिप के कारण nav पाँच सौ पंद्रह से घटकर पाँच सौ चार हो गई। और आप यहाँ देख सकते हो कि इस डिप की वजह से आकाश को लगभग अस्सी यूनिट सेल करने पड़े और उसके बाद बचे कुल नौ हजार छह सौ पिचासी यूनिट्स, जिसमें जो उसका investment अमाउंट था पचास लाख अट्ठाईस हजार रुपये वो घटकर अड़तालीस लाख इक्यासी हजार चार सौ चार रुपये हो गया। और फिर सितंबर के महीने में भी सेम डिप कंटिन्यू रहा और nav की वैल्यू घटकर चार सौ छियानवे हो गई, जिसकी वजह से आकाश को चालीस हजार रुपये विड्रॉ करने के लिए और ज्यादा यूनिट्स बेचनी पड़ी और साथ ही investment की वैल्यू भी सैंतालीस लाख चौसठ हजार ही रह गई। पर जैसे हमने कहा था कि मार्केट में अप एंड डाउन्स आते रहते हैं, ठीक उसी तरह इस फंड में भी डिप के बाद एक राइज देखा और अक्टूबर के महीने में nav की वैल्यू उछलकर सीधा पाँच सौ दस पहुंच गई और अब चालीस हजार रुपये विड्रॉ करने के लिए उसे अठहत्तर यूनिट्स देने पड़े और उसके बाद बचे नौ हजार पाँच सौ छब्बीस यूनिट, जिसकी टोटल वैल्यू बनेगी नौ हजार पाँच सौ छब्बीस मल्टीप्लाई बाय पाँच सौ दस यानी कि अड़तालीस लाख अट्ठावन हजार रुपए। तो इस तरह nav ऊपर नीचे होती रहती है और दिसंबर के महीने में आप देखोगे तो उसके टोटल अमाउंट की वैल्यू इक्यावन लाख सत्तावन हजार पाँच सौ बत्तीस रुपए हो चुकी है। यानी उसने स्टार्ट किया था पचास लाख से और अब वो हर महीने चालीस हजार रुपए निकाल रहा है, उसके बावजूद भी इसके टोटल अमाउंट की वैल्यू इक्यावन लाख सत्तावन हजार पाँच सौ बत्तीस रुपए हो गई है, यानी लगभग डेढ़ लाख रुपए का इजाफा। यानी इन शॉर्ट सब कुछ हमेशा बढ़िया नहीं रहेगा। तो इससे हमें पता चलता है कि S W P market factor के हिसाब से रिटर्न देती है। एक तरफ हमें पैसा भी आता रहता है और दूसरी तरफ हमारे investment भी बढ़ती चली जाती है। पर यह तो मैंने आपको एक्सेल शीट की मदद से ये बता दिया कि swp आखिर काम कैसे करती है। अब सवाल ये आता है कि आखिरकार हमें swp के लिए कितना अमाउंट चाहिए होगा और कितना अमाउंट विड्रॉ करना सही रहेगा, और क्या ऐसा भी हो सकता है कि ज्यादा विड्रॉ करने से आपका investment नेगेटिव हो जाए। तो इसके लिए बहुत ही अच्छा रूल है जिसे कहते हैं the six percent rule. अब जैसे कि मैंने आपको बताया कि swp के लिए आपको एक लमसम अमाउंट चाहिए। अब मान लेते हैं कि पचास लाख रुपए इन्वेस्ट कर पाना सबके बस की बात नहीं है, तो आपने अपनी पैंतीस की एज तक इन्वेस्ट करके तीस लाख रुपए का कॉर्पस जमा कर लिया है और अब आप सोच रहे हो कि महीने का चालीस हजार रुपए विड्रॉ किया जाए। तो चलो देखते हैं हर महीने चालीस हजार निकालने से क्या होगा। इस swp कैलकुलेटर में देखो, अगर आप तीस लाख रुपए इन्वेस्ट करते हो और हर महीने चालीस हजार रुपए निकाल रहे हो, जहां आपको तेरह परसेंट का रिटर्न मिल रहा है, तो अगर आप ग्यारह साल तक ये करते रहोगे तो आपके पास केवल चार लाख छब्बीस हजार रुपए बचेंगे। और अगर आप एक साल और ऐसा करते हो यानी बारह साल तक चालीस हजार रुपए निकालते रहते हो, तो आप देख सकते हो कि आपका जो फाइनल अमाउंट है वो माइनस पच्चीस हजार रुपए हो चुका है। इसलिए आपको ध्यान रखना पड़ेगा कि आप कितने investment पे कितना अमाउंट per month withdrawal करते हो, क्योंकि अगर आपने ज्यादा अमाउंट विड्रॉ किया तो एक टाइम ऐसा आएगा कि आपका investment जीरो हो जाएगा। इसलिए वर्ल्ड के बड़े बड़े इन्वेस्टर और financial एक्सपर्ट ने सजेस्ट किया है the six percent rule. कहने का मतलब आपको अपनी टोटल investment का बस छह परसेंट निकालना है, उससे ज्यादा नहीं। यानी अगर तीस लाख रुपए का छह परसेंट देखा जाए तो साल का होता है एक लाख अस्सी हजार रुपए, जो कि महीने का होगा पंद्रह हजार रुपए। और आप यहाँ देख ही सकते हो अगर आप पंद्रह हजार रुपए हर महीने विड्रॉ करोगे तो आपका पैसा अगले तीस सालों में भी खत्म नहीं होगा, और तो और आपके investment की वैल्यू छह करोड़ हो चुकी होगी। तो मेरे हिसाब से ये छह परसेंट रूल यू एस की इकोनॉमी के हिसाब से बनाया गया था, जो कि बेस्ट है। आपको ये भी देखना है कि किस फंड में आप इन्वेस्ट कर रहे हो उस पर कितना रिटर्न आपको मिल रहा है। यानी जब जब आपका विड्रॉल रेट आपके इंटरेस्ट रेट से ज्यादा होगा तो आपका पैसा खत्म हो सकता है। जैसे कि मान लो रिटर्न आपको मिल रहा है दस परसेंट का और आप विड्रॉ भी कर रहे हो दस परसेंट की रेट से, तब आपका पैसा बहुत ही जल्द जीरो हो जाएगा। लेकिन अगर आपका विड्रॉल रेट आपके इंटरेस्ट रेट से कम है, जैसे कि आपको रिटर्न मिल रहा है बारह परसेंट का और आप विड्रॉ कर रहे हो चार पाँच परसेंट, तो ऐसे में आपको रेगुलर income और फिक्स्ड रिटर्न मिलते रहेंगे और आपका पैसा कभी खत्म नहीं होगा। तो आप अपने investment पर पाँच से छह परसेंट तक विड्रॉल कर सकते हो और swp का बेनिफिट उठा सकते हो। पर क्या ये swp सेफ है तो चलिए जानते हैं swp से रिलेटेड कुछ रिस्क, जिसमें सबसे पहला आता है you have to start with a lump sum amount. तो अगर आप अपनी investing स्टेज में बहुत early हो और अभी आपके पास कोई भी फंड नहीं है तो आप swp नहीं कर सकते। आपको पहले sip करनी ही पड़ेगी और लंबे समय बाद, जैसे कि मान लो दस पंद्रह साल बाद जब आपके पास एक बहुत बड़ा अमाउंट बन जाएगा तब आप उससे swp कर सकते हो। इसलिए swp मेरे हिसाब से उन लोगों के लिए बेस्ट है जिनके पास या जिनके पेरेंट्स के पास कोई रिटायरमेंट फंड है या कोई कैपिटल गेन है, यानी कोई प्रॉपर्टी बेचकर अभी अभी पैसा आया है, तो आप उस अमाउंट को swp का यूज करके एक रेगुलर income का सोर्स बना सकते हो। दूसरी रिस्क आती है अनप्रेडिक्टेबल। अब एक लमसम अमाउंट होने के अलावा swp की एक सबसे बड़ी दिक्कत यह है कि ये भी stock मार्केट की तरह अनप्रेडिक्टेबल है। जैसे हमने ऊपर वीडियो में देखा कि swp में investment की वैल्यू बढ़ने के लिए nav का ग्रो होना जरूरी है और आपके फंड की nav वैल्यू डिपेंड करती है stock मार्केट के परफॉर्मेंस पे, जो कई बार इन्वेस्टर के मन में एक डाउट क्रिएट कर देता है और उन्हें जल्द से जल्द सेल करने के लिए मजबूर करता है। पर इस अनप्रेडिक्टेबिलिटी को इग्नोर किया जा सकता है। तो अगर आप सही से रिसर्च करते हो और एक अच्छे फंड में पैसा इन्वेस्ट करते हो तो आपको एक स्टेबल रिटर्न देखने को मिल सकते हैं। तो देखो, वैसे तो मैंने पहले भी कई वीडियोस में swp और sip के बारे में बताया है, पर इंडिया में प्रॉब्लम ये है ना कि लोग जो ट्रेंडी टॉपिक्स हैं उन्हें सुनना और जानना तो पसंद करते हैं, पर जो एक्स्ट्रा और बेटर ऑप्शन है उसमें कुछ खासा ताल्लुक नहीं रखते। जबकि swp और the four percent rule जैसे टॉपिक आपकी रिटायरमेंट और आपके financial फ्यूचर दोनों को संवार सकते हैं। तो इन शॉर्ट, सिस्टमेटिक्स इन्वेस्ट करना तो आपको आ ही गया है, पर अब बारी है सिस्टमेटिक विड्रॉल करने की, जो आपको एक early रिटायरमेंट और बेटर financial फ्यूचर देगा। साथ ही अगर आप the four percent और fire मेथड के बारे में जानना चाहते हैं तो मुझे कमेंट करके जरूर बताएं, मैं उस पर एक वीडियो बनाने की पूरी कोशिश करूंगा। और आप हर महीने कितने की sip करते हैं वो भी कमेंट करके जरूर बताएं। तो दोस्तों, I hope कि वीडियो आपको पसंद आया होगा और इस मेथड को अपने दोस्तों, फ्रेंड्स और फैमिली के साथ जरूर share करें ताकि उन्हें भी इस मेथड के बारे में पता चल सके। वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें और इसी तरह के वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।